Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप खुद से अपनी Bike के Chain को क्लीन और लुब्रिकेट कैसे कर सकते हो। फ्रेंड्स, ये काम बहुत मुश्किल नहीं है, जस्ट आपको इसे करने का सही तरीका पता होना चाहिए। अब फ्रेंड्स, मैक्सिमम लोग क्या करते हैं कि Chain को क्लीन करने के लिए petrol, diesel या फिर kerosene तेल का यूज करते हैं और Chain को लुब्रिकेट करने के लिए engine oil, Gear oil या फिर Grease का यूज करते हैं। मैं ये नहीं कहूंगा कि इन चीजों को यूज करना गलत है, लेकिन कई बार इन चीजों की वजह से जो Chain का ओ रिंग है, एक्स रिंग है या जेड रिंग है, वो कट जाता है, जिसके बाद Chain बहुत जल्दी जल्दी ढीला होने लगता है और उसके बाद जो Chain के Sprocket का टिथ है वो बहुत जल्दी घिसने लगता है और इस तरह से Chain और Chain Sprocket का जो लाइफ है वो बहुत ही कम हो जाता है। तो आज आप हमारे सामने देख सकते हो, यहाँ पे ये है Chain क्लीनिंग और लुब्रिकेशन का कंप्लीट किट। आइए पहले मैं आपको इसके बारे में बताता हूं। फ्रेंड्स, सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हो ये है मोटुल का सी वन चेन क्लीन और ये जो प्रोडक्ट है ये Chain को क्लीन करने के लिए अभी काम में आने वाला है। इसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ये है मोटुल का सी टू chain lube और इसे हम लोग Bike के Chain को क्लीन करने के बाद लुब्रिकेशन करेंगे। उसके बाद ये बहुत ही कमाल का प्रोडक्ट है फ्रेंड्स, ये है मोटुल का सी फाइव Chain paste और इससे क्या होता है कि Chain का लाइफ बहुत ही बढ़ जाता है। इसे कैसे यूज करना मैं आपको आगे बताऊंगा और इन सब चीजों को करने के लिए हमारे पास ये एक Chain cleaning brush है। फ्रेंड्स, वैसे तो बहुत से लोग टूथ ब्रश से यूज करते हैं, लेकिन ये जो है ये आपको बहुत ही फायदा पहुंचाएगा। इसको यूज करने का तरीका भी हम आगे जानेंगे। फ्रेंड्स, ये सारी ही चीजें आपको अमेजोन में मिल जाएगी। मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आप इन कंप्लीट किट को खरीदते हो तो वो आपको थोड़ा महंगा पड़ जाएगा। तो आप एक काम कर सकते हो कि जो Motul C one C two है इसका आप कॉम्बो खरीद सकते हो और इसके कॉम्बो का जो प्राइस है वो है चार सौ साठ रुपए। उसके बाद आप ये जो Chain का पेस्ट है ये अलग से खरीद सकते हो, इसका प्राइस है तीन सौ नब्बे रुपए और ये जो आपका ब्रश है ये सिर्फ आपको पचहत्तर रुपए में मिल जाएगा। ये सब कुछ आपको अमेजोन में मिल जाएगा। बाइंग लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फ्रेंड्स, Chain क्लीनिंग स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा सेफ्टी टिप्स दूंगा। आप कभी भी चाहे Chain को क्लीन करना हो या लुब्रिकेट करना हो, Bike के इंजन को स्टार्ट करके Bike को फर्स्ट गियर में डाल के नहीं करें। ये सेफ्टी के लिहाज से बहुत ही डेंजरस होता है और इसमें आपकी उंगली के कटने का भी डर होता है। फ्रेंड्स, Chain क्लीनिंग के लिए हमने Bike को डबल स्टैंड में लगा दिया है। अगर आपके Bike में डबल स्टैंड नहीं दिया गया है तो आप जी रोलर खरीद सकते हो। लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फ्रेंड्स, Chain क्लीनिंग के लिए हमने Motul C one chain cleaning अभी लिया हुआ है। हम लोग सबसे पहले क्या करेंगे कि बॉटल को अच्छी तरह से शेक कर देंगे। शेक करने के बाद हम जो Chain का सबसे इनर सरफेस आप देख रहे हो यहाँ पे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे इसे स्प्रे करेंगे। फ्रेंड्स, इनर सरफेस में स्प्रे करने के बाद जो साइड्स देख रहे हो आप, पहले हम लोग इस साइड में स्प्रे करेंगे।
फ्रेंड्स, अब हम लोग Chain का ये जो आउटर सरफेस और जो ये साइड है, इन दोनों साइड में इसे हम लोग स्प्रे करेंगे। फ्रेंड्स, स्प्रे करने के बाद हम लोग पाँच मिनट वेट करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हो ये जो गंदगी ऑलरेडी यहाँ पे निकलना चालू हो गया है, तो हम लोग जस्ट इसे वेट होने के लिए पाँच मिनट तक रुकेंगे। फ्रेंड्स, अब हम लोग इस Chain क्लीनिंग ब्रश से Chain को क्लीन करेंगे। आप देख सकते हो यहाँ पे तीन साइड में टिप दिया हुआ है, तो एक बार में आप देख सकते हो कि इसका तीन साइड साफ होने वाला है। फ्रेंड्स, अब आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो ब्रश का टिप है वहाँ पे जो Chain की बहुत सारी जो Grease है, जो गंदगी है, वो आपको दिखाई देंगी। तो इस ब्रश से जो, जो हमारा Chain है वो बहुत अच्छी तरह से साफ हो जाता है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि Chain ऑलरेडी क्लीन हो चुका है, लेकिन फिर से हम Chain क्लीनर को एक बार अंदर और बाहर थोड़ा थोड़ा स्प्रे करेंगे। फ्रेंड्स, दोबारा स्प्रे करने के बाद हमें वेट नहीं करना, जस्ट हमें कपड़ा लेके इसे अच्छी तरह से साफ कर देना है। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि Chain पूरी तरह से क्लीन हो चुका है। Chain क्लीन करने के बाद जस्ट आपको दस मिनट तक वेट करना है ताकि जो Chain है वो अच्छी तरह से ड्राई हो जाए, वो सूख जाए। उसके बाद हम लोग ल्यूब अप्लाई करेंगे। फ्रेंड्स, Chain क्लीन करने के बाद सीधा आप इस ल्यूब को स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन चूंकि हमारे पास यहाँ पे ये Chain का पेस्ट भी है तो हम इस पेस्ट को पहले यूज़ करेंगे। मैं आपको दिखा देता हूँ पहले खोल के एक बार। आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरह का पेस्ट, आप देख सकते हो पेस्ट इस तरह का यहाँ पे दिया गया है। इसके साथ ही यहाँ पे आपको मैं दिखा दूं कि ये जो है ब्रश भी दिया गया है। इस ब्रश से हम लोग इस पेस्ट को यूज़ करेंगे। यहाँ पे होल है, ओके, तो इस होल से होने वाला ये है कि जब हम लोग यहाँ पे इसे प्रेस करेंगे तो जो ल्यूब है, जो पेस्ट है, वो यहाँ से निकलेगा।
आप देख सकते हो पेस्ट यहाँ पे निकल रहा है। Chain paste लगाने के बाद गाड़ी के इंजन को ऑन करके गाड़ी को फर्स्ट गियर में डाल के कम से कम एक मिनट तक छोड़ देना है ताकि जो पेस्ट है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। फ्रेंड्स, अब हम लोग Motul C two chain lube को उसी तरह से स्प्रे करेंगे जैसे कि हमने Chain क्लीनर को स्प्रे किया था। फ्रेंड्स, अब आप देख सकते हो कि जो Chain का लुब्रिकेशन है वो कम्प्लीटली हो चुका है। मैं आपको यहाँ पे एक एडवाइस देना चाहूँगा कि लुब्रिकेशन के जस्ट बाद आप अपनी Bike को नहीं चलाएं, कम से कम दस मिनट तक आप वेट करें ताकि जितने भी इंटरनल पार्ट्स है वहाँ पे जो ल्यूब है वो अच्छी तरह से चले जाए, उसके बाद ही आप अपनी Bike को चलाएं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने Bike के Chain को क्लीन और लुब्रिकेट आसानी से कर सकते हो। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे ये भी बताना चाहूँगा कि आपको कितने किलोमीटर के बाद क्लीनिंग और लुब्रिकेशन करना चाहिए। सबसे पहले हम लोग लुब्रिकेशन की बात करें तो अगर आप Chain lube को यूज़ कर रहे हो, इससे लुब्रिकेट कर रहे हो, तो आपको हर पाँच सौ किलोमीटर Bike को चलाने के बाद जस्ट इसको स्प्रे करके लुब्रिकेट कर लेना है। अगर आप इस पेस्ट को यूज़ कर रहे हो सिर्फ, तो आपको आठ सौ किलोमीटर Bike को चलाने के बाद जस्ट इस पेस्ट को यूज़ करना है। और अगर आप इन दोनों को यूज़ कर रहे हो तो आप हजार किलोमीटर Bike को चलाने के बाद जस्ट इनसे लुब्रिकेट कर देना है। अगर हम लोग क्लीनिंग की बात करें तो फ्रेंड्स, चाहे आप इसे यूज कर रहे हो चाहे आप इसे यूज कर रहे हो, क्लीनिंग आपको हमेशा हर पंद्रह सौ से दो हज़ार किलोमीटर Bike को चलाने के बाद, जैसा मैंने आपको बताया, पहले क्लीन कर देना है फिर लुब्रिकेट कर देना है। फ्रेंड्स, इनका बाइंग लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.